नमस्कार, आप देख रहे हैं MoneyManch. दोस्तों, आज मैं फिर से हाजिर हूं एक बिल्कुल नई इन्वेस्टमेंट जानकारी के साथ। दोस्तों, एक्सिस म्यूचुअल फंड देश के टॉप म्यूचुअल फंड हाउसों में से एक है। Axis mutual fund भारत में निवेश करने के लिए कई तरह की म्यूचुअल फंड योजनाओं की पेशकश करती है। इसकी कुछ स्कीमों ने लंपसम इन्वेस्ट करने वालों के साथ साथ SIP करने वाले निवेशकों को भी काफी दमदार रिटर्न दिया है। दोस्तों, इसीलिए आज हम बात करेंगे एक्सिस म्यूचुअल फंड की पांच शानदार स्कीमों के बारे में जो टॉप परफॉर्मर रही हैं। इन स्कीमों को तीन साल के एनुअल रिटर्न के आधार पर चुना गया है। तो चलिए जानते हैं इन स्कीमों की डिटेल्स। हमारी पहली स्कीम है Axis small cap fund direct plan. यह एक स्मॉल कैप फंड है। दोस्तों, एक्सिस स्मॉल कैप फंड ने निवेशकों को काफी अच्छा रिटर्न दिया है। अगर किसी ने इस फंड में तीन साल पहले एक लाख रुपए लंपसम इन्वेस्ट किए होते तो वो आज दो लाख सत्तर हजार रुपए हो गए होते। वहीं पर अगर किसी ने इस फंड में तीन साल पहले पाँच हजार रुपए की मंथली SIP स्टार्ट की होती तो वो आज दो लाख छियासठ हजार रुपए हो गए होते। एक्सिस स्मॉल कैप फंड के रिटर्न्स पर नजर डालें तो इसका ऑल टाइम एनुअल रिटर्न चौबीस दशमलव चार दो प्रतिशत का है। इसका पाँच साल का रिटर्न चौबीस दशमलव शून्य आठ प्रतिशत का है और पिछले तीन साल की बात करें तो इस फंड ने रिटर्न दिया है उनतालीस दशमलव दो आठ प्रतिशत का और पिछले एक साल में इस स्कीम ने तीस दशमलव चार शून्य प्रतिशत रिटर्न दिया है। हमारी दूसरी स्कीम है Axis growth opportunities fund direct plan. यह एक large and mid cap fund है। दोस्तों, एक्सिस ग्रोथ अपॉर्चुनिटीज फंड ने भी निवेशकों को काफी अच्छा रिटर्न दिया है। अगर किसी ने इस फंड में तीन साल पहले एक लाख रुपए लंपसम इन्वेस्ट किए होते तो वो आज दो लाख ग्यारह हजार रुपए हो गए होते। वहीं पर अगर किसी ने इस फंड में तीन साल पहले पाँच हजार रुपए की मंथली SIP स्टार्ट की होती तो वो आज दो लाख अड़तीस हजार रुपए हो गए होते। एक्सिस ग्रोथ अपॉर्चुनिटीज फंड के रिटर्न्स पर नजर डालें तो इसका ऑल टाइम एनुअल रिटर्न बीस दशमलव छह आठ प्रतिशत का है। इसका तीन साल का रिटर्न अट्ठाईस दशमलव एक सात प्रतिशत का है और पिछले एक साल की बात करें तो इस फंड ने रिटर्न दिया है सत्ताईस दशमलव सात आठ प्रतिशत का। हमारी तीसरी स्कीम है Axis mid cap fund direct plan. यह एक मिड कैप फंड है। दोस्तों, एक्सिस मिड कैप फंड ने भी निवेशकों को काफी अच्छा रिटर्न दिया है। अगर किसी ने इस फंड में तीन साल पहले एक लाख रुपए लंपसम इन्वेस्ट किए होते तो वो आज दो लाख सात हजार रुपए हो गए होते। वहीं पर अगर किसी ने इस फंड में तीन साल पहले पाँच हजार रुपए की मंथली SIP स्टार्ट की होती तो वो आज दो लाख पैंतीस हजार रुपए हो गए होते। एक्सिस मिड कैप फंड के रिटर्न्स पर नजर डालें तो इसका ऑल टाइम एनुअल रिटर्न अठारह नौ चार प्रतिशत का है। इसका पाँच साल का रिटर्न अठारह दशमलव पाँच छह प्रतिशत का है और पिछले तीन साल की बात करें तो इस फंड ने रिटर्न दिया है सत्ताईस दशमलव चार पाँच प्रतिशत का और पिछले एक साल में इस स्कीम ने छब्बीस दशमलव आठ एक प्रतिशत रिटर्न दिया है। हमारी चौथी स्कीम है Axis Nifty 100 index fund direct plan. यह एक लार्ज कैप फंड है। दोस्तों, एक्सिस निफ्टी 100 इंडेक्स फंड ने भी निवेशकों को काफी अच्छा रिटर्न दिया है। अगर किसी ने इस फंड में तीन साल पहले एक लाख रुपए लंपसम इन्वेस्ट किए होते तो वो आज एक लाख छियासी हजार रुपए हो गए होते। वहीं पर अगर किसी ने इस फंड में तीन साल पहले पाँच हजार रुपए की मंथली SIP स्टार्ट की होती तो वो आज दो लाख तेईस हजार रुपए हो गए होते। एक्सिस निफ्टी 100 इंडेक्स फंड के रिटर्न्स पर नजर डालें तो इसका ऑल टाइम एनुअल रिटर्न चौदह दशमलव आठ शून्य प्रतिशत का है। इसका तीन साल का एवरेज रिटर्न तेईस दशमलव शून्य सात प्रतिशत का है और पिछले एक साल की बात करें तो इस फंड ने रिटर्न दिया है बीस दशमलव आठ चार प्रतिशत का। हमारी पांचवी स्कीम है Axis flexi cap fund direct plan. यह एक फ्लेक्सी कैप फंड है। दोस्तों, एक्सिस फ्लेक्सी कैप फंड ने भी निवेशकों को काफी अच्छा रिटर्न दिया है। अगर किसी ने इस फंड में तीन साल पहले एक लाख रुपए लंपसम इन्वेस्ट किए होते तो वो आज एक लाख तिहत्तर हजार रुपए हो गए होते। वहीं पर अगर किसी ने इस फंड में तीन साल पहले पाँच हजार रुपए की मंथली SIP स्टार्ट की होती तो वो आज दो लाख चौदह हजार रुपए हो गए होते। एक्सिस फ्लेक्सी कैप फंड के रिटर्न्स पर नजर डालें तो इसका ऑल टाइम एनुअल रिटर्न तेरह दशमलव सात दो प्रतिशत का है। इसका पाँच साल का रिटर्न तेरह दशमलव चार चार प्रतिशत का है और पिछले तीन साल की बात करें तो इस फंड ने रिटर्न दिया है बीस दशमलव शून्य एक प्रतिशत का और पिछले एक साल में इस स्कीम ने बीस दशमलव छह पाँच प्रतिशत रिटर्न दिया है। इस प्रकार एक्सिस म्यूचुअल फंड की इन स्कीम ने निवेशकों को पिछले तीन साल में काफी अच्छा रिटर्न दिया है। इन म्यूचुअल फंड्स में मिनिमम इन्वेस्टमेंट SIP के जरिए सौ रुपये और लंपसम पाँच सौ रुपये कर सकते हैं। मैक्सिमम की कोई लिमिट नहीं है, आप जितना चाहे उतना पैसा इन्वेस्ट कर सकते हैं। दोस्तों, इसके साथ ही मैं आपको बता दूं कि ये इन फंड्स में इन्वेस्टमेंट की कोई सलाह नहीं है। म्यूचुअल फंड में निवेश बाजार के जोखिमों के अधीन है, इसलिए निवेश से पहले अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से परामर्श कर ले। आपको एक्सिस के फाइव best mutual funds की यह जानकारी कैसी लगी, इसके बारे में हमें कमेंट करके जरूर बताएं। इसके अलावा आप कौन से म्यूचुअल फंड्स के बारे में वीडियो देखना चाहते हैं वो भी हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। दोस्तों, म्यूचुअल फंड में निवेश करने के तीन तरीके होते हैं। पहला फंड कंपनी की वेबसाइट, दूसरा ब्रोकर के थ्रू और तीसरा घर बैठे मोबाइल ऐप के द्वारा। अगर आप मोबाइल ऐप के जरिए निवेश करना चाहते हैं तो Upstox का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया है, उस पर क्लिक करके आप अपना डीमेट अकाउंट ओपन करके डायरेक्ट इन्वेस्ट कर सकते हैं। धन्यवाद।